फ़ड़ी सी परिस्थितियां बदल भी जाएंगी और कटिन भी हो जाएंगी क्योंकि वो खेलेंगे अंडर लाइट्स बल्ले बाजो थोड़ा संभल के रहना केट बाद कप्तान तयार है कॉल के लिए हैड या टेल इसके पक्ष में किरेगा सिक पर इस थितियां तो खेल के लिए नुकूल लगती है लेकिन टास जीतने वाली टीम को लगता है प्रीज पर आएंगे अंडर पास अमीद एई है आप ले ओवर्स का समय याने की चौके मारने का मौका मौके का लाब उठाना होगा बल्ले बाजो को फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा बेटर सेफ दैन सौरी बल्ले बाज जोखिं उठाएगा नहीं डॉट बॉट साइड में बदलाव केंद बाजी करने का किया है फैसला गेंद एक तम स्लॉट में और पार्क्स की अप पार्किंग लॉट में छे रण इस समझ बूच के छुपा कर डाली ये स्लोर गेंद वानिसली मैंने भी ऐसे बहुत बार चपमा खाया है गेंद को हलके से धकेला है मिड्रिकेट के रीजन में हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ ये गेंद सीधा कारपात में जाके लैंड हुई होगी समय है गेंद को दर्शक दीरगा में भेजने का फ्री हिट का टाइम इस बार बड़े शॉट का प्रेयास गती में मिशन के साथ चकमा देने का किया है प्रेयास अच्छी स्लोल बहुत ही महंगा ओवर लेकिन लगा ऐसे जैसे रन बड़े सस्ते में बट रहे हो समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ इनके तरकश में बहुत सारे तीर दूसरा डाल के चकित किया बल्ले बास को यह आउट करार दिया है अंपायर में टाक्समन को बिल्कुल सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े है तीसरे अंपायर की तरफ अंपायर के डिसीजन को रिव्यू करने का किया है फैसला सही लाइन अंगर की तरफ तेजी से गेंग जाके लगी पैट पर विकेट के बिल्कुल सामने आउट करा दिया अंपायर फ्रा साइम को संफल के खेलना होगा और पोशिश करनी होगा अंधता ये नाबाद रहे जब छोड़ने से काम चलता है तो छड़ने की ज़रूरत क्या है बहुत बड़िया गेंग को छोड़ा बल्ले बास रहे सटी गेंग डॉट गेंग सूपब दूसरा फीलर का बड़िया थ्रो एक दंस टंस के ऊपर जबरदस प्रयास क्या बच गई है विकेट यहाँ पर जबरदस अपील बल्ले बास भी असमंजस में अमपायर ने कहा आप सुरक्षित है नॉट आउट करार दिया दो दो हाथ करने की मंच्छा से आए है मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम चतुर है गेंग बास दूसरे से छकाया बल्ले बास को सटीग लाइन सटीग मान दिया एक अच्छी गेंद को फॉर्वर्ड डिफेंस नेक्स साइड पर भड़ी हा स्कुर्ड राइल लेकिन रन मिलेगा नहीं तॉप स्पिन के वेरियेशन से कम करना का जबर्दस गेंद राइट थू दिफेंस बल्ले और बैट में था गैब गेंद जाके लगी बेल्स पर ताश के पत्तों की तरह बिखर रहा है बल्ले बाजों का ये महल गेंद बाजी दुरुस्त टीम ने कुछ प्लान किया है और उस प्लान का हिस्सा है ये मेडलॉडर में बैटिंग करते नहीं है अमूबन लेकिन आज यहां भेजा गया है इनको ये है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्ले बाज को पसंद नहीं एक और किफायती ओगा आफसाइट पे अभी भी फिल्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेन देखते हैं कैसा बुदते हैं ये जाल दूसरा डलने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज हवा में थोड़ी तेज है फ्लिपर ये गेन है चकित बल्ले बाज स्टम्स की बतियां जल गई बल्ले बाज की बतियां बुझ गई इलकुल साधारन बल्ले बाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है खाते में किये हैं चार रन जमा जबर्दस शॉट से की है शुरुआ गेंड बड़िया थी कठिन सवाल था लेकिन बड़िया जवाब जाने दिया गेंड को कीबर के पास एक और बड़िया गेंड एक बार फिर रन नहीं बैट्समें चक्मा खा गए है लेकिन अमपायर मुस्ताइद नॉट आउट टफ एसनर इसे कहते हैं संभल कर खेलना इन दो रन्स के साथ संभाल रहे हैं अपनी टीम को थोड़ा नीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंड बास की सूझ गूझ के पगड़ा इस गेंड को फिल्डर ने साइट पे अभी भी फिल्डर का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेंड देखते हैं कैसा बुझते हैं ये जाल बढ़िया गेंड कोई रन नहीं बल्ले बास ने आगी की तरफ पैर निकाल के गेंड को रोका सूप अब दूसरा रोकेट आम है इस फिल्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है और इस चॉट के साथ खुला इनका खाता कलाईयों का कलाकार है ये खिलाडी पैरोग अगर डालोगे गेंड तो रन बटो रेगा ये फिल्डरों गेंड बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रो एक दम जड़ में थी ये योरकर बल्ले बास को अता पता नहीं था केंड का तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं आपने आपसे कुछले काम के बल्ले बास को उपर भेजना क्या समयलों के जवाब पूछने वाले हैं देखते हैं आज पिरचे बल्ले से सीधा शौट स्ट्रेट श्लॉग डाउन दे ग्राउंड तराट वोल्स अ सेटाप सुरक्षित हाथ है इस फिल्डर के कैच पहली गेंड बन गई आखरी गेंड हाते में एक रन भी रही गोल्डन डाक बहुत ही रोचक फैसला कप्तान का लोर और बल्ले बास को पिनर अपनी शुरुवात कर रहे हैं स्पेल की लेकिन आफ साइड पर वैसा ही जमावडा जैसा पहले था बल्ले बासों ने की है थोड़ी सी संभल के शुरुवात समझ सके हैं आप कि इनके जहन में क्या है इसे कहते हैं बडिया फील्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं रेक्स साइड पर बडिया स्क्वेड ड्राइव लेकिन रन मिलेगा नहीं ओवर स्टेपिंग यानि की ओवर में एक्स्ट्रा बॉल नो बॉल विसाइड की है अंपायर अच्छा मौका है बल्ले बाजी यूनिट के लिए कुछ रन बटोरने का आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और मुफ्त की गेंद थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका च्छका लगा नहीं पाए चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बाज को रखा है खामोश एक और डॉट गेंद स्टम्स का निशाना साधा और सही तीर निशाने पर डिरेक्ट है बहुत ही साधारन रनीं बेट्वीन बिविकेट्स विकेट गवाया और इस चौट के साथ खुला इनका खाता फ्लिपर डाली तेजी से अंदर बल्ले बाज संकट में बढ़िया गेंद को दिया है सम्मान बैट पैड साथ में बढ़िया है डिफेंस एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की टीम पर कमाल का शॉट और क्या थी खूब सूदत ये डाइमें गेंद को स्टैंज में पहुचाया बोलर को कहा टाटा बाए बाए आपका ओवर समान बल्ले बाजी टीम के लिए पेस का फ्लैन है पास बोलर को बुलाया गया है अटैक में एक्शन में आंप स्टीम में कोई बदलाब नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में बढ़िया स्लोर वन हैंड की फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं मिड़ान की तरफ बढ़िया ड्राइव लेकिन फिल् लुकुल साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दिया अपनी बल्लबाजी क्रम में खासी उठा पटा लोर ओर बल्लेबाज को टॉप ओडर में भीजना या पैटिंग ओडर को लंगवा करना चाहते है कपता चेंज ओफ पेस गती में परिवर्तन फ्लोर गेंग अच्छी रिवर स्विंग मिली इस गेंद पर गेंद पर तो मानने का प्रयास ही नहीं किया था शरीर का निशाना साधा सबलता भी मिले सठीक लाइन सठीक लेंथ कठिन सवाल पल्लेबाज के पास नहीं था जवाब बाजु ए खोल दी अंपायर ने वाइड का किया है इश मैं है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ यह है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्लेबाज आज तो बहुत मेहनद मशक्कत करनी होगी बल्लेबाज को क्योंकि रन आसानी से यह फील्डर देगा नहीं लेक्स साइड पर भड़िया स्कुरेड राइव लेकिन रन मिलेगा नहीं हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उचाल यह है टॉप स्पिनर की खासपा अंडरस्टैंडिक तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति जान हलक में है नमभी डाई संपूर समरपन उचसा भी है विश्वास भी है विकेट बिलने की आस भी है लेकिन अमपायर ने कहा नॉट आउट फिल्डर्स पे डालक दबाव एक को किया दो में तब दीए जबर्दस स्पीड कमाल का रियाक्शन तॉप नॉच फिल्डिंग इस फिल्डर के दुआ हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ अब विश्वस निये अध्वित्ये फिल्डिंग का प्रधर्शन ख्राउड अपने फीट पर पांचों उगलिया मिलके बन जाती है मुठ्थी और यही काम कर रही है ये टीम मुढभेड के लिए है तैयार फिल्डिंग में है पूरे जाबास क्लीन स्वीप है यह और क्लियर भी करेगा फिल्ड को एकदम आसान कैच छोड़ दिया भाई इससे ज़्यादा सिंपल कैचेज क्रिकेट में तो आपको मिलेंगी नहीं और की आखरी के देख कर गई है चौका इससे बहतर शौट क्रिकेट में आपको दिखेगा नहीं खूब सूरत स्टेट ड्राइफ ड्राइफ तो बहतरीन था लेकिन फील्डर वहां मौजूद थे रंग की गुंजाइश नहीं शब प्रतीशा चौके को अपनी कमाल की फील्डिंग के चलते रोका सेंसेशनल स्टाफ एक और नो बॉल ये एक्स्ट्रास बाद में बहुत महेंगे पढ़ेंगे इस टीम को एक महेंगी डिलिवरी दे कर गई है मुफ्ट की गेंद यानी की फ्री हिट मुफ्ट की गेंद थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका चौका लगा नहीं पाए एक और नो बॉल ये एक्स्ट्रास बाद में बहुत महेंगे पढ़ेंगे इस टीम को बोलर का नुकसान बनले बास का फायदा अमपायर ने सिंग्नल की है फ्री हिट दो दो हाथ कर पर बैक्स्पिन पर नजर डालिए चतुर गेंद बास फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो दूसरा डालने का प्रया तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तुम्हें आपने आपसे एक एंड पर सेट गल्ले बास पड़ा है उन्हें जरूरत है अपने नहीं साथी से पूरी सपोर्ट कर आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षाक मत अंदाज में कहते हैं ना चेंज इस दी उनली कॉंस्टेंट या साइड बदली गेंद बास में चलिए देखते हैं कि अपने आखरी स्पेल में क्या कारनामा करते हैं ये गेंद बास चतुर है गेंद बास दूसरे से छकाया बल्ले बास को फील्डरों गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रो दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज पैरों पे गेंद कलायों को मोड़ा बढ़िया ले ग्लांस इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात ओर दर स्टम्स गेंद बाजी का फैसला लेकिन क्या पारी ओवर कर पाएंगे ये बल्लेबास की हलका सा शुफल किया और गेंद को लेक्स साइट पे भेजा बेल्स की बतिया जल गई है बल्लेबास की बतिया कहीं बुझ न जाए ओपिस ठैक अगेंद को स्टम्स की तरफ टरेक्ट हिड बरिया फिल्ड है एक एंड पर सेट बल्लेबास खड़ा है उन्हें ज़रूरत है आपने नए साथी से पूरी सपोर्ट का बड़ी गलती हो गई नो बॉल यानि की फ्री बी बल्लेबास की टीम को फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बदलेगा बल्लेबास का इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात असा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉक स्पिन का किया है इस तुछ भारत अभियान का ब्रैंड अम्बैजडर बना दीजिए इनको क्या स्वीप करते हैं ये थोड़ी अधमनी सी एफट लगी यहाँ पर उमीद है कि जो फ्री हिट पे किया वो बाकी गेंद पे नही फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं बढ़िया फुट वर्क कलाईयों की कलाकारी फ्लिक बहुत आसान सा यह रन आउट और चमक गई है स्टांप्स आज बैटिंग और में किया है बद्र चेंज ऑफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में विकेट्स की तलाश में फील्ड में किया जा रहा है लगातार बदलाव गती में किया परिवर्तन चकमा दिया बल्लेबाज को और चारों खाने चेत आगे वाले पाउं को आगे की तरफ बढ़ाया और रक्षात मगंदाज में खेला फील्डरों गेदबाज का च्छाता आगाज अच्छा तो अंजाम अच्छा आज उम्मीद यही है कि सलामी जोडी यह कैच पकड़ा है या मैच पकड़ा है पहली गेंपर गबादिया अपना विकेट और इस इनिंग की पहली विकेट गेंदबाज के ना लुकुल साधारन बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहाँ इनको ति फिर जस्ट गो बैक तो बेसिक्स चाबू कॉपी बुक छेरां स्टैंस में फील्डर नहीं होते वहीं से मनवा लीजिए क्योंकि मिलेंगे छे पहली गेंद पर छक्का इस से बहतर शुरुआत कहां है संभव छे का पहाड़ा पढ़ रहा है बल्लेकार छे और छे अंस्टॉपिबल वहीं सीदी दरार उसमें से बटोलिये हैं पूरे चाथ चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा या बल्ले बास सही जज्जमेंट का सही नतीजा बढ़िया कैच एक और सफलता खेंद बाजी यूनिट की एक धमा के दा शुरुआत अब इन्हें सिर्फ अपने डेशिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है विकेट की है तलाश और स्पिनर को दी गई है गेंद क्या वो विकेट चटका पाएंगे फिल्लर की अच्छी एफ है और बढ़िया थोगी यह नेर ने बल्लेबास के पक्ष में अम्पायर ने नकार दिया पील तो इनिंग्स को शुरू करने का इस से बहतर तरीका हो ही नहीं सकता स्माश्ट हवा में है शॉर्ट फिल्डरों को छोड़ो दर्शकों को भी नहीं लगेगी हवा स्ट्रेडियम के बहर छेरन शॉकिंग इंपाट रॉकिंग आउटकम छेरन मिलेंगे यहाँ पर पिरचे बल्ले से सीधा शॉर्ट स्ट्रेट श्लॉब अंदर ग्राउंड सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता प्रीज पर आए हैं ने विकेटास उम्मीद है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे बूम चार रन और आट कर लिजी अब बल्लेबाजी टीम के खाते में बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर सीधा चौथे गेर में की है शुरुवात चौके के साथ खाता खोला स्लाम ये गेंद गई है दूर पोसो दूर देकर जाएगी छेरान उची दूर गई है रॉकेट की तरह स्लाम और ये गई चार के पाप ये इंद बाजी में ज्यादा धार नजर आ नहीं रही अगर टीम को वापसी कर दी है तो कुछ बदलना होगा चार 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 है ट्रिक और फोर्स कोशिश तो भरसक किया गेंद बाज ने लेकिन बल्ले बाज के सामने एक नहीं चल रही चौको की जड़ी लगा दी यहाँ पर गेंद बाजों के खिलाफ खेल नहीं रहे अब तो खिलवार कर रहे हैं ये दो बल्ले बाज ताप क्लास ओवर की आगरी गेंद देख कर गई है चौका एक के बाद एक साधारन गेंद बहुत सारे रन बाद में शायद पच्टावा होगा कप्तान ने गेंद दी है औफस्पिरर को विकेट की है मन्शा क्या उस पे खरे उतरेंगे गेंद बाज इस गेंद को पढ़ने में पूरी तरहां से असमर्थ बल्ले बाज सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बाज खामोश बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग पढ़िया रंग बटो राव बल्ले बाज उने इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त क्या खूबसूरत अंदाज में विजय प्राप्त की खिलारी ने नेल बाइटिंग मुकाबला था दोनों ही टीम्स ने की बहुत सारी जग्दोच है ठैरंत में एक टीम को मिली जीत और उनको है बहुत सारी बताई गेंद बाजों ने किया थोड़ा से गेंद के साथ जादूगर कहते हैं इनको आज इनके इशारों के नाच रही थी गेंद और साथ में बले बाज भी मैरल मैच का अवार्ड इस गेद बाज के जबर्दत प्रोदर्शन के लिए